आपने टमाटर की चटनी, टमाटर का सॉस, टमाटर का सूप बहुत बार बनाया होगा घर में, लेकिन आज जो मैं टमाटर की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ ना, वो आपने पहले कभी नहीं बनाई होगी। आज एकदम यूनिक स्टाइल से बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिफरेंट, मज़ेदार सी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको चार टमाटर लेने हैं। टमाटर एकदम से पके हुए लाल होने चाहिए। टमाटर को पहले अच्छे से धो लेना है और उसके बाद टमाटर में पीछे की साइड इस तरीके से एक छोटा क्रॉस का साइन बना देना है, क्योंकि यहाँ पर हमें टमाटर को उबालना है। और इस तरह जब आप इनके ऊपर क्रॉस का साइन लगाकर इन्हें उबालते हैं तो इनका छिलका आसानी से रिमूव हो जाता है। तो यहाँ पर एक कढ़ाई में पानी मैंने पहले ही गर्म करने रख दिया था। पानी में अच्छा उबाल आ रहा है। अब ये टमाटर हम इसमें डाल देंगे और यहाँ पर मुश्किल से आपको तीन से चार मिनट का समय लगेगा और टमाटर अच्छे से उबल जाएंगे और इनका छिलका जो है अपने आप निकलने लगेगा। तो टमाटर को ऐसे उबलने देते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम हाई रखा है। थोड़ी देर में ये देखिए टमाटर अच्छे से यहाँ पर उबल चुके हैं और इनका छिलका अपने आप निकलने लगा है। जो हमने टमाटर के ऊपर क्रॉस का साइन बनाया था ना, उसकी वजह से छिलका आसानी से ऐसे ही अलग होने लगता है। तो जब ये छिलका ऐसे अलग होने लगे तो इसका मतलब टमाटर तैयार हैं। गैस का फ्लेम ऑफ करें और इन्हें आप अलग बर्तन में निकाल लें। और टमाटर को हम अब थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। जब टमाटर थोड़े ठंडे हो जाएंगे तो ये जो छिलका है ये आपको इस तरीके से निकाल देना है। आसानी से छिलका निकल जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। तो चारों टमाटर को मैं ऐसे ही तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पर इस रेसिपी के लिए बस ध्यान ये रखना है कि टमाटर जो है ना वो एकदम लाल वाले लेने हैं, ताकि से रेसिपी का कलर और टेस्ट बहुत ही बढ़िया आए। तो टमाटर को छील लिया है और अब क्या करना है, इसका ये जो पोर्शन है ना, आई वाला पोर्शन, ये आपको निकाल देना है। तो सभी टमाटर में से ये आई वाला पोर्शन आप हटा देंगे इस तरीके से। और इसके बाद अब आप क्या करेंगे, ये जो टमाटर है ना, इन्हें थोड़ी देर ठंडा करेंगे। तो यहाँ पर आपको इनका आई पोर्शन निकालने के बाद इस तरीके से कट कर लेना है और थोड़ी देर के लिए इन्हें ठंडा होने के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। और अब यहाँ पर ये टमाटर ठंडे हो चुके हैं तो मैं इन्हें डाल रही हूँ मिक्सी के जार के अंदर। जब टमाटर पूरी तरीके से ठंडे हो जाएं तभी आपको ये स्टेप करना है। गरम-गरम टमाटर नहीं पीसने हैं, वरना आपकी मिक्सी ख़राब हो सकती है। अब इसमें दो मैंने लहसुन की कलियां डाल दी हैं, दो से तीन इंच अदरक डाल दिया है, एक हरी मिर्च को रफली कट करके डाल देंगे। जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसे आप ब्लेंड कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने टमाटर को ब्लेंड करके कर लिया है तैयार। तो बहुत ही बढ़िया तरीके से ये इसका टमाटर का प्यूरे हो चुका है तैयार। अब यहाँ एक बड़े बोल में मैंने इसे ट्रांसफ़र कर दिया है। तो यहाँ पर ये पूरा टमाटर का प्यूरे मैंने इसमें डाल दिया है। अब हम इसमें डाल रहे हैं आधा चम्मच नमक। अब यहाँ इसमें डाल दें आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच साबुत ज़ीरा, थोड़ा सा डाल दिया है बारीक कटा हुआ हरा धनिया। सभी मसालों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पर सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप गेहूँ का आटा। बाद में ज़रूरत होगी तो हम इसमें थोड़ा आटा और ऐड करेंगे। अब इस नाश्ता को बहुत ही अच्छा क्रिस्प देने के लिए आप इसमें डाल दें दो चम्मच सूजी। बारीक मोटी जो भी सूजी हो वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे बहुत ही बढ़िया खस्ता बनाने के लिए इसमें डाल दीजिए दो चम्मच ऑयल या घी। मैंने यहाँ दो चम्मच ऑयल का इस्तेमाल किया है। बहुत अच्छे से इसे मिक्स करना है और इसका डो तैयार कर लेना है। ये देखिए यहाँ पर अभी ये काफ़ी ढीला है, बहुत पतला सा है ये, तो इसमें हम थोड़ा सा गेहूँ का आटा और डाल देंगे। तो ज़रूरत के अनुसार आप इसमें थोड़ा सा आटा और डाल सकते हैं और इसका एक बहुत ही बढ़िया डो बनाकर तैयार कर लें। जो डो है वो बहुत ज़्यादा सख्त नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए। जिस तरह का डो नॉर्मली आप अपने घर में चपाती के लिए तैयार करते हैं ना, वैसा ही डो आपको बनाकर तैयार कर लेना है। अब इसे ढककर रख दें दस मिनट के लिए ताकि इसे जो सूजी डाली है वो अच्छे से सेट हो जाए। और दस मिनट बाद अब इस डो को आपको फिर से एक से डेढ़ मिनट के लिए और गूंद लेना है। ये जो हम नाश्ता तैयार कर रहे हैं इसमें टमाटर का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, खाने में ये बहुत ही मज़ेदार लगता है। अब आपको क्या करना है, इसमें से थोड़ा सा डो लेना है और बस इस तरह गोल गोल लोई बनानी है। तो जो लोई है ना उसका साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं रखना, नॉर्मल चपाती की तरह लोई बनाकर तैयार कर लेनी है। अब आपको क्या करना है, इसके ऊपर लगाना है थोड़ा सा सूखा आटा और इसे बेलना है। तो थोड़ा सा सूखा आटा डाल दिया है और इसे बेल लेते हैं। तो यहाँ पर इसकी एक थोड़ी बड़ी और पतली चपाती तैयार कर लेनी है। जिस तरह चपाती का साइज़ होता है ना, आप घर में जो चपाती बनाते हैं उससे इसे बड़ा रखना है और उससे थोड़ा सा पतला रखना है। तो यहाँ पर देखिए हमने इस तरह ये चपाती बनाकर तैयार कर ली। अब आप इसके ऊपर लगा देंगे थोड़ा सा ऑयल, घी या बटर। मैंने यहाँ इसके ऊपर घी लगा दिया है। अब इस घी को पूरी चपाती पर मैंने ऐसे स्प्रेड कर दिया है। अब यहाँ पर मैंने लिया है लहसुन। मैंने यहाँ दो से तीन लहसुन की कलियों को घिस कर लिया है, ये इसके ऊपर डाल दी है। और यहाँ इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ ये पास्ता मसाला। अगर आपके पास पास्ता मसाला ना हो तो आप पाव भाजी मसाला ले सकते हैं, मैगी मसाला ले सकते हैं या चाट मसाला भी ले सकते हैं। अब मसाला डालने के बाद थोड़े से सफ़ेद तिल डाल दिए इसके ऊपर और थोड़ा सा डाल दिया है मैंने बारीक कटा हुआ हरा धनिया। सभी चीज़ों को ऐसे मिक्स करना है इसके ऊपर और पूरी चपाती के ऊपर इन्हें ऐसे स्प्रेड कर देना है। ये मसाला इसके ऊपर ज़रूर डालना है। जो मैंने मसाले बताए हैं उनमें से कोई भी मसाला इसके ऊपर डाल सकते हैं। इससे क्या होगा, ये जो रेसिपी इसका टेस्ट बढ़ जाता है। अब आपको इसे ऐसे रोल करना है। स्टार्टिंग में आपको थोड़ा पतला पतला रोल करना है और ये जो रोल है थोड़ा सा टाइट होना चाहिए। ये देखिए, रोल करने के बाद थोड़ा सा ऐसे हाथों से इसे बढ़ा लें।
और बस अब आपको क्या करना होगा, बीच में से इसे कट करना है। इसके दो हिस्से आपको कर देने हैं इस तरह कट करके। और अब आप इसे ऐसे खोलिए। देखिए ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया लेयर बनी है इसके अंदर, मसालेदार बहुत ही बढ़िया लेयर बनी है। अब आपको क्या करना होगा, ये सारी लेयर वाले हिस्से को ऊपर कर देना है और ये जो इनका स्टार्टिंग पॉइंट है इसे ऐसे दबाकर इन्हें जोड़ देना है। और इसके बाद इस तरीके से इस तरह आपको ये डिज़ाइन तैयार करना है। एक के ऊपर एक इसे इस तरह रखते जाना है और हल्के हल्के ऐसे दबाते जाना है। ये देखिए कितनी आसानी से बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन तैयार हो गया है। बस हाथों से ऐसे हल्का सा ऊपर से दबाते जाएं तो आगे पीछे से इस तरीके से अच्छे से सेट कर देंगे इसे और फिर इस तरह आप इसे गोल गोल घुमाएंगे। ये देखिए, और जो लास्ट वाला हिस्सा है इसे पीछे ऐसे कर देना है। हाथों से ऐसे थोड़ा सा दबा दें और ये देखिए कितना सुंदर बहुत ही बढ़िया डिज़ाइनर नाश्ता हो चुका है तैयार। इसी तरह आप सारे पीस बनाकर तैयार कर लें। यहाँ एक कढ़ाई में मैंने थोड़ा नमक गर्म होने के लिए रख दिया है। नमक को गर्म होते हुए 10 मिनट हो चुके हैं, ये अच्छा गर्म हो चुका है। यहाँ पर आपको ये नमक का कलर चेंज लग रहा है, आपको ये नमक नहीं लग रहा होगा, वो इसलिए कि मैं हर बार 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 बेकिंग के लिए कुछ चीज़ रोस्ट करने के लिए इसी नमक का इस्तेमाल करती हूँ और जब ये ठंडा हो जाता है इसे फिर से भर के रख देती हूँ। तो आप भी एक बार के नमक को सौ बार, दो सौ बार इस्तेमाल कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। बस ठंडा होने के बाद इसे एक डब्बे में भर के रख दें। अब यहाँ गर्म नमक में मैंने एक वायर स्टैंड रख दिया है और इस पर हल्का सा ऑयल लगाकर इसे चिकना कर दिया है। अब जो हमने पीसेस बनाए हैं वो हम इसके ऊपर इस तरह रखेंगे। तो एक बार में जितने पीस इस वायर स्टैंड के ऊपर आ जाएंगे उतने आपको इस तरीके से रख देने हैं। और अब आपको गैस का फ्लेम लो टू मीडियम के बीच रखना है और इसे ढक कर 8-10 मिनट के लिए पकने देना है। बीच में चाहें तो आप इसे एक बार चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर पूरे 8 से 10 मिनट बाद अब मैं इसे ओपन कर रही हूँ। तो इसे चेक करते हैं कि ये कैसा बेक हुआ है। तो यहाँ पर देखिए इसका कलर ऊपर से चेंज हो गया और नीचे से बहुत ही बढ़िया सिक चुका है। इसे पलट देते हैं। अब आपको इन्हें दूसरी तरफ से 7-8 मिनट तक इसी तरीके से लो टू मीडियम फ्लेम रखते हुए सेकना है और उसके बाद फिर से इनका साइड पलट कर 5-7 मिनट के लिए और सेकना है। तो टोटल मान के चलिए आपको 20 से 25 मिनट का समय इन्हें सेकने में लग जाता है। तो हर 5-7 मिनट बाद इन्हें अलटते पलटते रहें, जिससे ये बहुत ही बढ़िया सिक सके सभी तरफ से और कलर भी अच्छा आ सके। तो यहाँ पर इन्हें सिकते हुए पूरे 20 से 22 मिनट हो चुके हैं और मैंने अलट पलट कर इन्हें सेक लिया है। आप देख सकते हैं कलर बहुत ही शानदार आया है बहुत ही अच्छे तरीके से बेक हो चुका है हमारा ये नाश्ता, तो बस इन्हें निकाल लेते हैं। तो देखिए कोई ऑयल वगैरह इस्तेमाल नहीं किया है इनको सेकने में, फिर भी कलर देखिए कितना शानदार आया है। अब इस नमक को पूरी तरह ठंडा करें, एक डब्बे में भर के रख दें और फिर से बेकिंग वगैरह के लिए इसे ही इस्तेमाल करें। अब ये देखिए बिना फ्राई करे क्या शानदार कलर आया है, कितनी सारी लेयर बनी है, एकदम खस्ता बहुत ही बढ़िया नाश्ता तैयार हुआ है। आप इसे सॉस या चटनी के साथ खा सकते हैं या चाय के साथ ऐसे भी खा सकते हैं, चटपटा है, टेस्टी है। या फिर आप इसे लंच या डिनर में दाल के साथ भी सर्व कर सकते हैं। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर ज़रूर क्लिक।